Welcome to all of you on weplusyou academy. My name is Ashish Garg. तो हम आज हम बात करने वाले हैं मिधानी की रिक्रूटमेंट के बारे में। रिसेंटली आज ही इसका date is today is twenty third July. आज ही इसका recently number of shortlisted candidates की लिस्ट आई है। बेसिकली इस लिस्ट में उन लोगों के नेम है जिन्होंने ये फॉर्म फिल किया था। तो क्योंकि आज लिस्ट आई है उसमें मेंशन किया गया है कि इसका एग्ज़ाम जल्द ही होएगा, तो आप मान सकते हैं from twenty third it took around one month जब आपका एग्ज़ाम पॉसिबल है ये। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि नंबर ऑफ पोस्ट्स कितनी है एग्ज़ाम की, नंबर पैटर्न क्या है इस एग्ज़ाम का, और फाइनली आप कैसे सेलेक्ट हो सकते हैं इस एग्ज़ाम के अंदर। तो बेसिकली यदि आप देखोगे मिधानी क्या एक गवर्नमेंट एंटरप्राइज है। यदि क्योंकि मैं सिविल बैकग्राउंड से आता हूँ तो civil engineering में आपको थ्री वैकेंसीज मिलेंगी, जिसमें जनरल की वैकेंसी एक, ई डब्ल्यू एस की वन और ओ बी सी की भी वन वैकेंसी है। अपर एज लिमिट इसके अंदर गिवन है थर्टी ईयर। तो आप समझ सकते हैं कि ये पोस्ट की एक एज क्राइटेरिया भी गिवन है इसके अंदर। बेसिकली यदि आप आ, अपनी डिग्री के बारे में बात करेंगे तो इसके अंदर सिक्सटी परसेंट का क्राइटेरिया है हर ब्रांच के लिए। सिक्सटी परसेंट के क्राइटेरिया, जैसे सिविल के लिए यदि मैं बात करूं तो सिक्सटी परसेंट आपके बीटेक के अंदर होने चाहिए मार्क्स। अब बात करते हैं इसका Selection कैसे होता है। आप ये कंप्लीट एडवर्टाइजमेंट मेरे टेलीग्राम चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं। मेरा टेलीग्राम चैनल है weplusyou academy. Telegram channel है मेरा weplusyou academy. आप यहाँ से जाकर इसकी कंप्लीट इंफॉर्मेशन ऑब्टेन कर सकते हैं। बात करते हैं कि इसमें Selection कैसे होगा। यदि Selection की बात करें तो Written Test आपका इसका होगा जो कि हंड्रेड मार्क्स का होगा, जो रिड्यूस करेंगे एटी फाइव मार्क्स में बाय the Midhani. फिर आपकी Interview की जो परफॉर्मेंस है वो डिटरमाइन होगी फिफ्टीन मार्क्स के अंदर से। टोटल आपका ये बन जाता है हंड्रेड मार्क्स, जो आपका फाइनल Selection में डिसाइड होगा। Number of people called for interview है वन इस टू फाइव के रेशो में। तो यदि आप बात करोगे जैसे civil engineering ब्रांच में थ्री वैकेंसीज हैं तो अराउंड एटीन वैकेंसीज आपको eighteen people are called for interview, अठारह लोग को Interview के लिए बुलाया जाएगा। अब अपनी रिस्पेक्टिव ब्रांच के अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं कि कितने लोगों को फाइनली सिलेक्ट किया जाएगा। अब यदि फॉर्म फिल की बात करें तो कितने लोगों ने फॉर्म फिल किया है। For civil branch two thousand two hundred forty four people are applied for the form. इतने लोगों ने फॉर्म किया है, जिसमें Selection केवल तीन लोगों का होगा, जो कि एक, जैसे मैंने बताया है, एक जनरल ब्रांच से, एक ई डब्ल्यू एस से और एक ओ बी सी ब्रांच से।
फाइनली यदि आप पेपर को देखेंगे, जो ये हंड्रेड मार्क्स हैं, ये हंड्रेड मार्क्स आपके फिफ्टीन मार्क्स एप्टीट्यूड के और एटी फाइव मार्क्स आपके टेक्निकल स्ट्रीम के। जो भी टेक्निकल स्ट्रीम है आपकी, सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, उसके अकॉर्डिंग ये एटी फाइव मार्क्स हैं। तो ओवरऑल आपके हंड्रेड मार्क्स बन जाते हैं। वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग है इसकी, दैट इज़ यदि आपका एक क्वेश्चन एक मार्क का है तो वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग है इसके अंदर। इसके लिए आपको मिलेगा वन पॉइंट फाइव आवर्स या फिर नाइन्टी मिनट। तो डेढ़ घंटे में आपने सौ क्वेश्चन करने हैं, नाइन्टी मिनट्स के अंदर हंड्रेड क्वेश्चन। आई होप ये आपको समझ में आया होगा। बात करते हैं सिलेबस के बारे में। सिलेबस यदि आप एप्टीट्यूड का सिलेबस देखेंगे जो फिफ्टीन मार्क्स का है आपका, तो बेसिकली न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड में ये ट्वेंटी टॉपिक्स हैं जो आपको करने हैं, और English के अंदर भी आपके पास ये ट्वेल्व टॉपिक हैं जिससे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। और इसके अंदर फिर हमारे पास जो आ, फिर फर्दर नाइनटीन टॉपिक है, सॉरी English के अंदर। नेक्स्ट पेज में यदि आप आके देखोगे ट्वेल्व प्लस फर्दर सेवन टॉपिक्स और ये हैं, तो ये नाइनटीन टॉपिक्स हैं। जनरल नॉलेज के लिए भी आपके पास ट्वेंटी फाइव टॉपिक्स है। तो टोटल ओवरऑल यदि आप देखोगे तो ये आपका बनाता है फिफ्टीन मार्क्स, ये आपके हैं फिफ्टीन मार्क्स। अब सिलेबस की, टेक्निकल सिलेबस की बात कर लेते हैं हम। टेक्निकल में जैसे civil engineering की बात करेंगे, क्योंकि मैं सिविल बैकग्राउंड से आता हूँ जैसे कि मैंने बताया, तो इसके अंदर आपको ये सब टॉपिक्स पढ़ के जाने हैं जो पूछे जाएंगे। इसमें जो एक आप देख सकते हैं एडिशनल टॉपिक क्या है आपका, एडिशनल टॉपिक है इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटिंग, जो civil engineering का वैसे पार्ट नहीं है, लेकिन ये पूछा जाएगा पेपर के अंदर, तो आपको ये भी प्रिपेयर करके जाना होगा। आई होप ये आपको समझ में आया होगा सिलेबस। आप अपनी ब्रांच के अकॉर्डिंग केमिकल ब्रांच का या फिर मैकेनिकल ब्रांच का या इलेक्ट्रिकल ब्रांच का आप इस पीडीएफ से देख सकते हैं, जो कि मैं अपलोड करूंगा टेलीग्राम चैनल के ऊपर भी, जो मैंने आपको बताया अभी। अब बात कर लेते हैं further. I think I completed this video. इसमें फर्दर आप यदि नंबर ऑफ कैंडिडेट एप्लीकेशंस देखोगे, टोटल कैंडिडेट एप्लीकेशन, तो वो अराउंड ट्वेंटी थाउजेंड आई हैं। Around twenty thousand candidate applications receive हुई है, जिसके लिए एग्ज़ाम होना है अभी। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। Thanks for watching this video. Have a nice day.